हाँ जी, good evening, good evening, good evening, सब लोग आ गए? <clears throat> हाँ जी शुभांशु, क्लास स्टार्ट हो चुकी है। प्रशांत, निशिता, मानसी, विनय, किशन, चलो जी सभी लोग आ गए हैं। और जिन जिन लोगों को बुक्स मिल चुकी है बहुत बहुत बधाई। और आज बुक्स का यूज होने वाला है। बुक्स के मैटर पे वैसे भी मैं आपसे बात नहीं करूँगा। और मेरे ख्याल से ऑडियो वीडियो में आज कोई इश्यू नहीं आएगा, हमारी पूरी कोशिश है। एक बार कंफर्म कर देना, ऑडियो वीडियो में तो कोई समस्या नहीं है। ग्रेट, थैंक यू। तो चलो स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग क्लास। कल जो डिस्कशन किया था, हाँ जी वैजयंती, कल जो डिस्कशन किया था वो हम लोगों ने किया था किस मैटर पे? अ, मेरे ख्याल से हम लोगों ने काफ़ी कुछ पढ़ा था। एनपीवी जो कि मुख्य चीज़ है, एनपीवी और आईआरआर दो टॉपिक पे हमको ज़्यादा मेहनत करना है। हालाँकि हल्का सा आइडिया ले लिया था पे बैक पीरियड का और इसके अलावा एआरआर का, ये सब कुछ पढ़ा, थोड़ी बहुत बातें पढ़ी, ARR, pay back period, CFAT, terminal value, ये सारे शब्द पहले पढ़े हुए थे। मेरा काम था आपको यहाँ याद दिलाना। तो फोकस किस पे रहेगा? फोकस रहेगा एनपीवी। आज हम सीए फाइनल का स्टडी मटेरियल ही करने वाले हैं। सर कौन सा स्टडी जो आपको मिला है, जो मटेरियल आपको मिला है, सेम क्वेश्चन से हमारे, अ, जो एएफएम है सेम स्टडी मटेरियल है। हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, अ, पर थोड़ा सा रुक के, पहले मैं, मुझे ऐसा है कि आप पर मुझे विश्वास तो आ जाए कि हाँ इस लायक हो चुके हो कि अब CA FINAL AFM हम कर सकते हैं। ठीक है सर। तो कल शायद मैंने एक ही एग्जाम्पल करवाया था, उसमें मैंने ए आर, अ, I R R नहीं करवाया था। अभी भी मैं आई आर आर नहीं करवा रहा हूँ, सिंपल एनपीवी। तो स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग क्लास। एग्जाम्पल नंबर 2, कल किया था एग्जाम्पल नंबर 1। अब उतना बड़ा क्वेश्चन नहीं होगा, लेकिन छोटा सा क्वेश्चन होगा, लेकिन कॉन्सेप्ट है, हमें एनपीवी अच्छे से समझना पड़ेगा। एनपीवी पे क्वेश्चन है, एग्जाम्पल नंबर 2।
कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है rupees ninety thousand, rupees ninety thousand, sorry rupees one lakh करो, इसको दिक्कत ही नहीं होना। सी एफ एटी तीन ही साल का प्रोजेक्ट, पहले साल आएगा फिफ्टी थाउजेंड, फिर आएगा फोर्टी थाउजेंड और फिर आएगा sixty thousand. Cost of capital ten percent, calculate NPV. बहुत कुछ सीखना है भाई, सीखना है, बहुत कुछ सीखना है, एनपीवी निकालना है। और कोई है जो मुझे बता सकता है कि एनपीवी कितना आएगा? निकालो आराम से। सर फैक्टर से करेगी कि फैक्टर से मत करो, डिवाइड वाले से भी कर लो तो चल जाएगा। एनपीवी आप लोग निकाल कर बताओगे, एनपीवी निकाल कर बता रहे हो आप लोग। तनिष्क का आंसर है two three five nine one, two three five nine one के आसपास मान लो आपने एनपीवी निकाल लिया और आपका एनपीवी आ गया two three five nine one, two three five nine one सभी का आंसर है। सर इसमें सीखने वाली क्या बात थी? सीखने वाली बात अब आने वाली, अभी कुछ सीखने वाली नहीं थी। सभी बच्चों का सही आंसर है, ऐसा नहीं है और हो भी नहीं सकता गलत, सबके सब समझदार है। सर टू थ्री फाइव फाइव जीरो सही है कि गलत? अगर फैक्टर लेकर किया होगा तो हो सकता है टू थ्री फाइव फाइव जीरो आ जाए, मुझे एग्जैक्टली नहीं मालूम, पर सारे बच्चों का आंसर टू थ्री फाइव नाइन one आ रहा है।
ठीक है साक्षी, यस सर। अब सुनो, अब काम की चीज, अब सुनना है बात, आखिर ये एनपीवी है क्या? और क्वेश्चन सुनो, क्वेश्चन, अब मैं आपसे क्वेश्चन, अब, अब इंपॉर्ट, अब समझने वाली बात है, अब सब लोग तैयार हो जाइए। शुभांशु फैक्टर लेकर टू थ्री बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, बस अब समझना मेरी बात को ठीक से कि आखिर क्या है एनपीवी। जब तक समझोगे नहीं, क्यों समझा रहा है सर? क्योंकि आगे आएँगे शब्द मॉडिफाइड आईआरआर, आगे शब्द आएँगे रियलाइज्ड वाईटीएम, तो ये सब समझने के लिए मुझे ये समझाना जरूरी है। बेसिक चीजें है, यहीं से हो जाए तो बात खत्म। एक आपका चैप्टर है बिजनेस वैल्यूएशन, आगे आएगा, अभी आप टाइम लगेगा। जब बिजनेस वैल्यूएशन, वैल्यूएशन करोगे ना बिजनेस की, तब ये बेसिक चीजें काम आएगी, छोटी-छोटी चीजें। ठीक है, यहाँ कुछ ड्रॉ कर रहा हूं और मेरा ये कहना है, हाँ नितिन, मैंने आप ही के लिए किया स्पेशली, तो अब सुनो, मेरा ये कहना है, कोई लैगिंग नहीं हो रहा, कोई इश्यू नहीं हो रहा। अब, अब कॉन्सेप्ट पे आते हैं। मैं यहाँ कुछ ड्रॉ कर रहा हूं, मैं चाहता हूं कि आप भी अपनी कॉपी में करोगे। ठीक है सर। राम, ठीक, ठीक है सर, राम हो गया। और राम को क्या करना है सर? राम को किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाना, प्रोजेक्ट। और सर प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगाना है? प्रोजेक्ट में एक लाख रुपए लगाना। राम को किसी प्रोजेक्ट में एक लाख रुपए लगाना है। राम के पास मान लो पैसे नहीं है, तो राम क्या करेगा सर? राम बैंक जाएगा और बैंक से पैसे लेगा। और सर बैंक से कितना रुपए लेगा? बैंक से उधार लेगा एक लाख रुपए, और बैंक वाला जो रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करेगा वो करेगा टेन परसेंट। टेन परसेंट को मैं अभी कॉस्ट ऑफ कैपिटल बोल रहा हूं, मान के चल रहा हूं नो टैक्स। बैंक वाले ने कहा कि ठीक है राम, आप एक लाख रुपए ले जाइए, प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कीजिए, दिक्कत नहीं है, पर आपको ब्याज देना पड़ेगा। और ब्याज कितना देना पड़ेगा? दस परसेंट। मैं मान के चल रहा हूं नो टैक्स, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हो सकते हैं, अ, आफ्टर टैक्स वैक्स की बात करें, मैं अभी नो टैक्स की बात कर रहा हूं। ठीक है, तो राम से ये पूछा जा रहा है, बैंक पूछेगा ना यार, क्या पूछेगा कि राम पैसे कहां से वापस करोगे? तो अब राम एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना रहा है। राम कह रहा है सुनो बैंक सुनो, जैसे जैसे पैसे आते जाएगा मैं आपको वापस करते जाऊंगा। और मेरा अनुमान है, राम का अनुमान है कि फर्स्ट ईयर में आएगा फिफ्टी थाउजेंड, सेकेंड ईयर में आएगा फोर्टी थाउजेंड और थर्ड ईयर में आएगा सिक्सटी थाउजेंड। राम ने बैंक से ये कहा कि सुनो बैंक, जैसे जब भी पैसा आएगा पहले हम आपको वापस करेंगे, जितना भी आपका बनता हम आपको वापस करेंगे। तो फर्स्ट ईयर में आएगा पचास हजार, सेकेंड ईयर में आएगा चालीस हजार और थर्ड ईयर में आएगा साठ हजार। बस तीन ही साल का प्रोजेक्ट है। सवाल क्या है सर? सवाल ये है कि राम एक लाख विथ इंटरेस्ट देने के बाद लास्ट में कुछ बचेगा कि नहीं बचेगा? सवाल बस इतना। अगर कुछ पैसा बच जाएगा लास्ट में तो प्रोजेक्ट कर लेंगे, ठीक है। हाँ सर, कितने परसेंट पे पैसा उठाया? टेन परसेंट। यहां तक ठीक है, यस। अब स्टार्ट करें, मैं हिसाब किताब कर रहा हूं, मेरा मुझे साथ देना। फर्स्ट ईयर में आएगा पचास हजार, हमें किसको पैसे वापस करना है? बैंक को। तो हमने बैंक से पूछा, बैंक बैंक सुनो, हम अनुमान लगा रहे हैं, हमने कहा बैंक ये बताइए, मैं पूरा ले रहा हूं बोर्ड, बैंक बैंक आप प्लीज ये बता सकते हो कि अभी आपका एक साल बाद कितना पैसा बकाया हो गया विथ इंटरेस्ट? सर इसमें से इंटरेस्ट माइनस हुआ है या नहीं हुआ? सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसमें से इंटरेस्ट माइनस हुआ है या नहीं हुआ है। मैं इसका नाम दे रहा हूं, इसका नाम दे रहा हूं C F A T, cash flow after tax. सोच समझ के बोलना, इसमें से ये दस परसेंट इंटरेस्ट माइनस होकर आया है या नहीं होकर आया होगा। जनरली क्या होता है, जनरली जब आप एनपीवी निकालते हो, मैं बारीकियों से समझाऊंगा चीजों को यार, जनरली ये सीएफएटी दिया रहता है और जब आप एनपीवी निकालते हो तो इसमें से इंटरेस्ट माइनस होकर आता है कि नहीं आता। सभी बच्चों का कहना है हाँ सर आता है, पक्का नहीं आता है। सर क्या बात कर रहे हो, माइनस होकर आया है ना भाई साहब, नहीं आया, यही तो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं वैजंती, माइनस होकर नहीं आया सर, हमें समझ में नहीं आ रहा। मैं अभी मेरी बात ठीक से समझना, अभी मेरी बात ठीक से समझना, ये बारीकियां मुझे आपको सिखाना है बस। चलो यहीं आ जाते हैं, वापस आ रहा हूं मैं, वापस डिस्काउंट करने पे आता है, यही तो समझाने की कोशिश कर रहा हूं मैं, बिल्कुल सही आंसर, दिल खुश हो गया, यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं, बस मेरी बात ठीक से समझोगे।
हाँ जी, सुनोगे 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 बच्चों, सुनोगे सुनोगे। पहले साल कितना आएगा? सर, पहले साल आएगा पचास हजार। ठीक है सर, पचास हजार आएगा और मुझे बैंक वाले को लोन देना है, लोन वापस करना है। मैंने कहा बैंक जितना भी आएगा ना मैं आपको वापस करूंगा, पहले ही साल वापस कर दूंगा, जो भी आएगा वापस करूंगा। अब हमने कहा बैंक बैंक बताओ ना आपका कितना हो गया टोटल मिलाकर उधार। बैंक ने कहा कि हमारा हो गया भाई साहब, अभी हो गया टोटल एक लाख दस हजार। पहले साल में कितना बैंक वाले का हो गया? एक लाख दस हजार। तो हमने कहा हमारे पास पहले साल फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगा और हम आप एक लाख दस हजार कैसे आया ये मत पूछना, एक लाख और उस पर दस परसेंट ब्याज। तो बोले हम पचास हजार वापस कर देंगे रीपेमेंट। तो बोलो कितना बकाया रहा बैंक वाले का? सिक्सटी थाउजेंड। ठीक ठीक है सर, कितना बकाया रहा? सिक्सटी थाउजेंड। फिर से बोल रहा हूं, बैंक वाले का प्रिंसिपल विथ इंटरेस्ट कितना हो गया था? एक लाख दस हजार, उसमें से फिफ्टी थाउजेंड वापस कर दिया तो बचा कितना? सिक्सटी थाउजेंड। ठीक, दूसरे साल फिर आया हमारे पास, फिर आया मतलब आएगा, अनुमान लगा रहा, हे भगवान फिर आएगा चालीस हजार। फिर मैं बैंक वाले के पास जाऊंगा और बैंक से पूछूंगा बैंक बैंक अब कितना बकाया है, तो बैंक बताएगा साठ हजार ये और टेन परसेंट एक्स्ट्रा, तो अब बकाया है सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। मैंने कहा चलो पकड़ो आपका चालीस हजार, बैंक वाले को फिर फोर्टी थाउजेंड वापस कर दिया। तो बताओ कितना बकाया रह गया और? तो sixty six minus forty, twenty six thousand. Sir इस चीज के लिए भी आपको कैलकुलेटर लगता है? हाँ लगता है, गलत हो जाएगा तो आपका खेल खत्म हो जाएगा। Sixty, thank you, sixty six में से फिर कितना माइनस कर दिया वैजयंती? फोर्टी थाउजेंड, तो कितना आ गया? ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। इतना बकाया रहा। अब मैं थर्ड ईयर का इंतजार कर रहा हूं, भगवान पैसा आएगा आएगा, और आ गया। कितना आ गया? ट्वेंटी, कितना आ गया? सिक्सटी थाउजेंड। अब सिक्सटी थाउजेंड में से हमने वापस कर दिया ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। तो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड नहीं यार, इंटरेस्ट भी तो वापस करना पड़ेगा, इंटरेस्ट भी तो वापस करना पड़ेगा। मतलब twenty six thousand plus ten percent, twenty eight six hundred, बिल्कुल सही, हमने वापस कर दिया ट्वेंटी एट सिक्स हंड्रेड। क्या अभी भी हमारे पास पैसा बच जाएगा? हाँ सर, साठ हजार आया था, बैंक वाले को ट्वेंटी एट सिक्स हंड्रेड वापस कर दिया, तो अब हमारे पास बच गया है थर्टी वन फोर हंड्रेड। एग्री? हाँ निशिता, थर्टी वन फोर हंड्रेड।
ठीक है, थर्टी वन फोर हंड्रेड जो तनिष्क मुझे बताना जो बचा है थर्टी वन फोर हंड्रेड। सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं, क्या बैंक वाले की हमने पाई पाई वापस कर दी है? पाई पाई का मतलब इंटरेस्ट भी वापस कर दिया और प्रिंसिपल भी वापस कर दिया, क्या सारा पैसा वापस हो गया? यस, बोलो ना यार। हाँ सर, सारा पैसा, इसमें इंटरेस्ट भी है, इसमें से इंटरेस्ट माइनस होकर नहीं आया है, मैं इधर से इंटरेस्ट माइनस कर रहा हूं, उसके बावजूद भी हमारे पास थर्टी वन फाइव फोर हंड्रेड बचा। एग्री? सर ये जो पैसा बचा है ये तो फायदा है। हाँ भाई, हम कमाकर निकल गए, और कितना? थर्टी वन फोर हंड्रेड। इसको बोला जाता है, इसका एक नाम है, इसको बोला जाता है नेट वैल्यू, इसको बोला जाता है नेट वैल्यू। क्या प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए? आंसर है यस, हंड्रेड परसेंट। यार सब कुछ देने के बाद भी तो थर्टी वन फोर हंड्रेड बचा है, प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए। ठीक, अब सुनना, सुनोगे सुनोगे, पर प्रॉब्लम क्या है, पैसा तो आज लगाने वाले हो और ये वैल्यू कब की आई है? तीन साल बाद की। तो क्या इसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हो? यस, नेट वैल्यू को मैं नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालने की कोशिश कर रहा हूं, मतलब थर्टी वन फोर हंड्रेड, डिस्काउंटिंग रेट कितना है? One point one zero power three. करो कितना आ रहा है? Thirty one four hundred divided by one point one zero power three. Answer आ गया two three five one five nine one. तो अब इसका नाम नेट वैल्यू नहीं होगा, अब इसका नाम होगा नेट प्रेजेंट वैल्यू, और ये आ गया two three five nine one. Exactly वही तो चीज है यार। हाँ, net present value, net present value को हम क्या बोलते हैं? एनपीवी। ये है एक्चुअल में कहानी। और आपने तो यार, आप क्या कर रहे हो सर, आप टाइम पास करवा रहे हो। जो काम हम एक मिनट में कर सकते थे उसको आप आधे घंटे, पता नहीं कितना टाइम हो, पंद्रह मिनट से डिस्कशन कर रहे हो कि ऐसे हो गया बैंक बैंक, और ये तो हमने टू थ्री कितना आया था फाइव नाइन वन। वैसे भी बेटे बस यही तो मुझे समझाना है। सवाल अब क्या है सुनोगे, सवाल ये है कि इस एनपीवी का मतलब ये है कि जहां से भी आपने पैसे उठाए थे क्या सब कुछ माइनस हो चुका होगा? यस, इंटरेस्ट माइनस हो चुका होगा, प्रिंसिपल माइनस हो चुका होगा, और उसके बाद हमारे पास जो वैल्यू बचा होगा उसका आज का वैल्यू कितना आ गया है? Two three five nine one.
ठीक है, तो क्वेश्चन बस बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन अब मैं पूछ रहा हूं, ये जो सीएफएटी आता है क्या इंटरेस्ट माइनस होने के बाद आता है या फिर कॉस्ट ऑफ कैपिटल से डिस्काउंटिंग करते हैं तो ऑटोमेटिक वो इंटरेस्ट माइनस हो जाता है? क्वेश्चन ही है, आंसर सिंपल है, ऑटोमेटिकली माइनस हो जाता है। जैसे ही आप डिस्काउंटिंग करते हो इसका मतलब ही है कि ऑटोमेटिक माइनस हो जाता है। ठीक है सर, हाँ बस ये एक चीज थी मुझे समझाना था। ठीक, हाँ बारीकियां मुझे थोड़ी सी समझानी पड़ेगी, जरूरी था। चले अब एक बात और पूछने जा रहा हूं, थोड़ा सा और मुझे आप लोगों का साथ चाहिए, थोड़ी सी बात और करने वाला हूं। सुनोगे, सुनोगे बच्चों, अब और साथ चाहिए आपका। जब बैंक से आप पैसे ले रहे हो, बैंक से पैसे ले रहे हो, कितना रुपए ले रहे हो? एक लाख, उसका कॉस्ट कितना दिखाई दे रहा है? Ten percent, ten percent sir, ठीक है। हाँ, प्रिंसिपल भी ऑटोमेटिकली माइनस हो जाता है, एक्चुअली वो माइनस एक लाख रुपए आप कॉस्ट ऑफ मशीन करके करते हैं, ठीक है। और भी हमको डिटेल में पढ़ेंगे, अभी एग्जाम्पल के थ्रू मुझे थोड़ा सा समझाना मुश्किल होगा, पर मैं आपको समझा दूंगा कि कैसे प्रिंसिपल भी ऑटो, हालांकि यहां से दिख रहा है प्रिंसिपल भी ऑटोमेटिक माइनस हो गया। आप ये क्या करते हो, इसको डिस्काउंटिंग करते हो और माइनस एक लाख करते हो ना, वो ऑटोमेटिक एक लाख रुपए माइनस हो जाता है। हाँ, दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपके साथ करने वाला हूं, सुनोगे, तैयार हो? यस सर। ये बताओ बेटे कि बैंक से जो आप पैसे उठा रहे हो, हाँ सर, उसको हमको लास्ट लाइन रिपीट करना है। लास्ट लाइन बिल्कुल सिंपल सी है। मैं आपसे बोल रहा हूं कि क्या इंटरेस्ट ऑटोमेटिक माइनस हो चुका है? यस। क्या प्रिंसिपल भी माइनस हो चुका है? यस। दोनों चीज माइनस होने के बाद मेरे पास थर्टी वन फोर हंड्रेड बचा। जब हम इन्हीं को डिस्काउंटिंग करते हैं तो जो आया होगा पीवीसीआई वो आया होगा one lakh twenty three five nine one. और जैसे ही आप माइनस वन लाख करते तो ऑटोमेटिक प्रिंसिपल माइनस हो जाता है, हालांकि आप इसको कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट का नाम देते हो। और ज्यादा डिटेल पढ़ेंगे हम, अभी हमारा कैपिटल बजटिंग पूरा बाकी है। ठीक है, मैं इस टॉपिक पे आ रहा हूं क्योंकि कल की बात मेरी अधूरी रह गई थी। ठीक है, कल की बात ये थी, हाँ जी तैयार हो सुनने के लिए? कल की बात कॉस्ट ऑफ कैपिटल दिया है दस परसेंट, मतलब अगर मैं बैंक वालों से एक लाख रुपया उधार लेता हूं तो उन्हें टेन परसेंट देना है। क्या पक्का देना है? क्या मैं ये बोल सकता हूं सुनो ना बैंक मेरी कमाई नहीं हुई तो मैं कहां से दूंगा पैसे, क्या ऐसा बोला जा सकता है? नहीं। क्या पक्का देना है? यस, आप कमाओ मत कमाओ आपको देना तो पड़ेगा। It means ये तो पक्का है कि मुझे दस परसेंट देना ही पड़ेगा। यहां तक ठीक है? Yes sir. तो जब हम डिस्काउंटिंग करते हैं ना, और इधर से जो पचास चालीस साठ हजार जो आएगा, क्या वो पक्का आएगा कि फिर इसमें रिस्क हो सकता है? फिर से इंपॉर्टेंट बात, जो पचास हजार चालीस हजार साठ हजार आने वाला है वो पक्का पक्का आएगा कि कम ज्यादा हो सकता है? क्या इधर ऐसा हो सकता है कि कम ज्यादा इधर नहीं हो सकता? इधर तो देना ही पड़ेगा, पर क्या इधर कम ज्यादा हो सकता है? हाँ सर, इधर जो है वो रिस्क है, रिस्क। यस, इधर रिस्क है, कम ज्यादा हो सकता है, लेकिन इधर रिस्क नहीं है, ये तो हमको देना ही है बैंक वाले को। हाँ, इन्फ्लेशन पे मैं आ रहा हूं पक्का, इन्फ्लेशन की तो अभी मैं बात नहीं कर रहा हूं सर, पक्का देना, इधर तो इधर पक्का नहीं, पता नहीं क्या आएगा कि नहीं आएगा। तो जब हम डिस्काउंटिंग करते हैं ना, सुनो बच्चों, सुनो सुनो सुनो, डिस्काउंटिंग करते हैं ना तो हम दस परसेंट से डिस्काउंटिंग नहीं करते हैं, थोड़ा सा ज्यादा लेकर चलते हैं। रिस्क है ना भाई, तो रिस्क है तो रिटर्न भी तो ज्यादा चाहिए, तो हम दस परसेंट नहीं लेते, हम कुछ एडजस्ट करते हैं। और मन से लिख रहा हूं, हम डिस्काउंटिंग कितने कर से करते हैं? थर्टीन परसेंट से, ठीक है। It means cost of capital दस परसेंट एक्चुअल में रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न दस परसेंट नहीं होता, उससे थोड़ा सा हम ज्यादा लेकर चलते हैं, मार्जिन लेकर चलते हैं। सर ठीक है, यहां तक बात समझ में आ रही। इंपॉर्टेंट कुछ कहने जा रहा हूं, अगर ये सब करने के बाद एनपीवी जीरो आ जाता है, मतलब बैंक वाले को देना है टेन, पर हमने कहा टेन नहीं, हमको कम से कम थर्टीन चाहिए, और थर्टीन परसेंट से डिस्काउंटिंग किया, जो चाहता था वो मिल गया, उसके बाद मेरे पास जीरो आ गया। अगर ये जीरो आ गया, जवाब देना, अगर ये जीरो आ गया तो बताइए हम कितना परसेंटेज कमा रहे हैं अगर हम थर्टीन परसेंट से डिस्काउंटिंग कर रहे हैं और एनपीवी जीरो आ गया, तो बताइए कितना परसेंटेज कमा रहे हैं हम इस प्रोजेक्ट से। आईआरआर, आईआरआर है वैसे, पर बिना वैसे भी समझ सकते हो बिना आईआरआर। जब मैंने थर्टीन परसेंट से डिस्काउंटिंग किया और सब कुछ करने के बाद एनपीवी पॉजिटिव नहीं आया, जीरो आ गया, तो टोटल मिलाकर यहां से इधर तो दस देना है, तीन एक्स्ट्रा आ रहा है, दस देना है पर थर्टीन परसेंट, क्या प्रोजेक्ट एक्सेप्ट कर लेना चाहिए?
क्या प्रोजेक्ट हम लोगों को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, हाँ या नहीं? सर डिस्काउंटिंग किससे कर रहे हैं? डिस्काउंटिंग में इससे करो। अभी इसको भूल जाओ एक मिनट के लिए, आप टेन परसेंट से परेशान हो ना, मैंने कहा टेन परसेंट को भूल जाइए। मेरा रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है थर्टीन परसेंट। कोई हिंदी में बता दे रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न का मतलब क्या है? Sir required rate of return का मतलब हमें चाहिए थर्टीन और एनपीवी जीरो आया, इसका मतलब क्या है? हमें मिल रहा है थर्टीन। ये तो बात हुई, हमें चाहिए तेरह और मिल भी रहा है तेरह, तो क्या हम लोगों को प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए? यस, थर्टीन परसेंट कमाई जाते थे थर्टीन। तो बहुत सारे बच्चे कल मुझे जवाब दे रहे थे सर एनपीवी जीरो है तो न्यूट्रल है, प्रोजेक्ट नहीं करना चाहिए, ऐसा बहुत सारी बातें हो रही थी। उस समय मैंने बारीकियाँ नहीं समझाया था आपको। अभी भी पूरी तरह से आप नहीं आओगे जब मैं आर ए डी आर करवाऊंगा, रिस्क, हाँ जितना चाहते थे आर ए डी आर करवाऊंगा, risk, risk adjusted discounting rate, तब हम बहुत सारी बातें करेंगे। ठीक है जी, ठीक है सर। तो कहानी खत्म करें, अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। एनपीवी के विषय में और भी बातें करनी है, ऐसा नहीं कि पर एक साथ अभी मैं सारी बातें कर लूंगा ना तो आप लोग भी परेशान हो जाओगे यार सर टॉपिक तो स्टार्ट करें, तो एक काम करते टॉपिक स्टार्ट करते जाएंगे, करते जाऊंगा, बीच बीच में जब जरूरत पड़ेगी मैं आपको समझाते जाऊंगा। तो जब तक कैपिटल बजटिंग खत्म होगा ना आप बिल्कुल एक्सपर्ट हो चुके होगे। ठीक है, ठीक है। अभी भी एक चीज बाकी रहे एनपीवी में। अब मुझे, मैंने टोटल मिलाकर दो एग्जाम्पल आपको दे दिए, दो एनपीवी के और दो एग्जाम्पल मुझे करवाने हैं। एनपीवी बोलो या प्रोजेक्ट बोलो, फिर आईआरआर समझाना और फिर हम इन्फ्लेशन करने वाले, इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग। किसी ने इन्फ्लेशन का नाम लिया था, आज वही टॉपिक होने वाला है। चलो जी, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर थर्ड। इसमें कुछ नहीं था इस एग्जाम्पल में, बस ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि ये क्या है करके। टोटल चार एग्जाम्पल हो गए। एग्जाम्पल नंबर थ्री भी एनपीवी पे होगा, एग्जाम्पल नंबर फोर भी वैसे ही होगा, छोटे छोटे रहेंगे। Project A, project B, cost मेरे साथ साथ लिखना भाई, ये सारी चीजें काम आने वाली हैं आपके। एक लाख और एक लाख बीस हजार, ठीक है सर।
सी एफ ए टी, चलो मैं निकाल कर दे दिया C F A T, cash flow after tax, जो लास्ट में लगता है ना वो चीज। सर सी एफ ए टी कितना आएगा इससे? 28,000 पर एनम। और सर इससे कितना है? 27,000 पर एनम। Life 5 years, 8 years, 5 साल और 8 साल। और सेल्वेज भी डाल देता हूँ, सेल्वेज 10,000 और 15,000। इसके साथ डिस्काउंटिंग रेट, डिस्काउंटिंग रेट मैं 10% नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि अभी मैंने देखा है बच्चों को, अ, जब एग्ज़ाम होता है ना तो बड़े आश्चर्य की बात है कि डिस्काउंटिंग रेट क्वेश्चन में आया होता है 15%, 18% और बच्चे 10% चिपका कर आते हैं। क्यों? क्योंकि एग्जाम्पल में 10% ही करके रखा था। 12% per annum. Which project should be accepted, कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए हमको? टेबल बना के करना जरूरी नहीं है, टेबल बनाकर नहीं भी करोगे तो चल जाएगा। मेन है कॉन्सेप्ट्स, प्रेजेंटेशन जो है वो हम साथ में कर लेंगे, प्रेजेंटेशन का इश्यू नहीं है भाई, प्रेजेंटेशन क्वेश्चन के साथ कर लेंगे। Which project should be accepted, खास बात क्या है?
खास बात इस क्वेश्चन में क्या है? यस, लाइफ इक्वल नहीं है, इसका लाइफ है पाँच साल, इसका लाइफ है आठ साल। तो सी इंटर में कुछ करते थे और हम निकालते थे इक्विवेलेंट, कुछ इक्विवेलेंट करते थे ना, दोनों को बराबर करते थे, याद है कि नहीं? हाँ, लाइफ अगर डिफरेंट है तो हम लोगों को कुछ काम करना पड़ता था और हमको इक्वलाइज्ड एनपीवी निकालना पड़ता था या इक्विवेलेंट एनपीवी निकालना पड़ता था। सर कैसे करेंगे? तो अब मेरे साथ साथ कर लीजिए। सबसे पहले मैं क्या निकालूंगा, प्रोजेक्ट ए। सबसे पहला काम होगा एनपीए। हर साल कितना आएगा? अट्ठाईस हजार into present value annuity factor ले लेंगे, प्लस ट्वेंटी एट थाउजेंड के साथ लास्ट में सैलवेज कितना मिलेगा? दस हजार, कोई टैक्स का चक्कर नहीं है। और माइनस कितना करोगे? वन लाख। और डिस्काउंटिंग रेट है बारह परसेंट, तो one divide one point one two, एक दो तीन चार पाँच, मैं तीन डिजिट ले रहा हूँ, point five six seven G T three point six zero five, तो twenty eight thousand into three point six zero five और ten thousand into point five six seven minus क्या करोगे? एक लाख। एन पी वी आया six six one zero, six six one zero N P V, NPV आया सिक्स सिक्स वन जीरो। और जब जब भी लाइफ पाँच साल और आठ साल है तो कंपैरिजन नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो एनपीवी आएगा वो कितने साल का आएगा? पाँच साल का। और ये जो एनपीवी आएगा वो कितने साल का आएगा? यहाँ कमाई कितने साल की हो रही है? पाँच साल। और यहाँ कमाई कितने की हो रही है? आठ साल। तो इसको आप कंपैरिजन कर ही नहीं सकते, इसलिए हम क्या निकाला करते थे? Equivalent annual NPV, equivalent annual NPV. Formula क्या था sir? NPV divided by present value annuity factor. Formula था नहीं एक्चुअली, लॉजिक था इसके पीछे, और मुझे पूरी उम्मीद है कि लॉजिक आपको पता होगा। ये नहीं समझा सकता कि कैसे लॉजिक है ये, तो यार सी इंटर का टोटली। तो sir six six one zero divided by three point six zero five, equivalent annual NPV निकाल लो, कितना आ गया? Six six one zero divided by three point six zero five, answer आ गया वन एट थ्री थ्री।
वन एट थ्री थ्री। ठीक है, ऐसे किसका निकालोगे सर? ऐसे निकालेंगे प्रोजेक्ट बी का। प्रोजेक्ट बी उसका भी क्या निकालेंगे सबसे पहले एनपीवी बोलो कितना आ गया? सत्ताईस हजार इंटू कितने साल का प्रोजेक्ट है सर? आठ साल, one divide one point one two, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, लास्ट में कितना मिलेगा? फिफ्टीन थाउजेंड। फिफ्टीन थाउजेंड का फैक्टर है point four zero four G T four point nine six eight, तो सत्ताईस हज़ार into four point nine six eight M plus पंद्रह हज़ार into point four zero four M plus M R C minus कितना? एक लाख बीस हज़ार। एन पी वी कितना आ गया? Two zero one nine six. Equivalent annual NPV आ रहा है फोर जीरो सिक्स थ्री। मेरे कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक हो रही है क्या? नहीं सर, सही है। इसका क्या निकालने जा रहे हैं हम? इसका निकालने जा रहे हैं इक्विवेलेंट एनुअल एनपीवी बीस हजार एक सौ छियानवे divided by four point nine six eight, बीस हजार एक सौ छियानवे divided by four point nine six eight, answer आ गया फोर जीरो सिक्स फाइव। ठीक है, फोर जीरो। अगर इस हिसाब से बोले तो कौन सा प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करोगे सर? आंसर आएगा बी। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि एनपीवी भले ही एनपीवी भले ही इसका ज्यादा हो, लेकिन इक्विवेलेंट एनुअल एनपीवी इसका ज्यादा हो सकता है। हमारे काम की चीज जो हमें याद रखना, हमारे काम की चीज ये है, कौन सा प्रोजेक्ट करोगे? Project B. Project B should be accepted. हमारे काम की चीज ये हमेशा याद रखना, चाहे क्वेश्चन कहे या ना कहे, आगे आएगा कॉन्सेप्ट आएगा और वो आएगा optimal replacement cycle. Replacement decision में एक होता है कॉन्सेप्ट ऑप्टिमम रिप्लेसमेंट साइकिल, उसमें ये सब इक्विवेलेंट वगैरह निकालना पड़ेगा। तो आज से याद रखना, आज से, हालांकि पहले से याद है आपको, पर आज से याद रखना है कि जब भी लाइफ अनइक्वल होगी तो हम इक्विवेलेंट निकालकर ही काम करेंगे।
किसी को अगर इस फॉर्मूले का लॉजिक समझ में नहीं आ रहा है तो मुझे पर्सनल मैसेज करोगे, मैं, आ, मेरा वीडियो डला हुआ है, मैं उसका लिंक आपको शेयर कर दूँगा, ठीक है। तो जहाँ जहाँ भी आप, ऐसा नहीं है मैं यहाँ, क्योंकि मेरे पास भी यार टाइम थोड़ा सा लिमिटेड है, अगर मैं बेसिक से चलूँ तो मैं पूरा सीए इंटर नहीं करवा सकता। तो जहाँ जहाँ भी ऐसा नहीं है कि यार सर हम फाइनल में पहुँच गए पर फाइनल में तो शर्म आ रही है हमको सीए इंटर का, बिल्कुल अगर दिक्कत हो तो मुझे बोलना, मैं आपको लिंक शेयर कर दूँगा, मेरे वीडियो डले हुए हैं या मेरे पास ऑलरेडी वीडियो है तो मैं आपको शेयर कर दिया करूँगा, जहाँ भी जिस भी कॉन्सेप्ट में दिक्कत आएगी। ठीक है जी सर, बात समझ में आ गई। तो एक चीज भर याद रखना, अगर लाइफ अनइक्वल हो, कहीं लिख भी लिया करो, हाँ, मैं ये चीजें इसलिए नहीं लिखवा रहा हूँ क्योंकि ये सब ऑलरेडी आपको पता है, पर एक बात समझ लो, जब भी लाइफ अनइक्वल हो तो हमको इक्विवेलेंट एनुअल एनपीवी निकाल कर ही डिसीजन लेना है। ठीक है सर, बात समझ में आ। तो ये था मेरा एग्जाम्पल नंबर थ्री। अब चल रहे हैं हम लोग एग्जाम्पल नंबर फोर, सबका हो चुका होगा। एग्जाम्पल नंबर फोर, हाँ जी, यूट्यूब पे मेरा, मेरा पूरा एफएम ही अपलोड होने वाला है, बच्चों को फायदा मिल जाए। एफएम जनरली मैं पढ़ाता नहीं हूँ। चलो जी, एग्जाम्पल नंबर फोर फिर से तैयार हो। दो प्रोजेक्ट है, ए और बी। कॉस्ट, आखिरी एग्जाम्पल है एनपीवी का, फिर हम लोग आगे चलेंगे हम लोग, ठीक है। ठीक है सर, कितना कितना कॉस्ट सर? कॉस्ट है, मान लो कोई मशीनरी खरीद रहा है और कॉस्ट है मान लो एक लाख और एक लाख पच्चीस हजार। ठीक है सर, लाइफ पाँच साल और आठ साल, पाँच साल और आठ साल। सर क्या खरीद क्या रहे हो? मैं ये, अ, मैं क्या खरीदने का सोच रहा हूँ? मैं एसी खरीदने का सोच रहा हूँ, एयर कंडीशनर। कुछ सस्ते भी है, कुछ महँगे भी है। सस-, जब सस्ते हैं बहुत सारे एसी तो लोग सस्ता वाला क्यों नहीं खरीदते, महँगा वाला क्यों खरीदते? वजह क्या है? एयर कंडीशनर खरीदना है तो लोग जो है, और सस्ते भी मिलते, कुछ फाइव स्टार बोल के महँगे भी बेचते, तो समझ में नहीं आता लोग सस्ता क्यों नहीं खरीदते, महँगा वाला क्यों खरीदते हैं। उसके पीछे एक तो लाइफ।
और क्या चीज है, ऑपरेशनल कॉस्ट, उसका रनिंग कॉस्ट। अच्छा सर, मेंटेनेंस बिल्कुल सही, बिजली का खर्चा, इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी सस्ता वाला ज़्यादा कंज्यूम करेगा, हाँ डेली कॉस्ट, तो मैं इसको रनिंग कॉस्ट बोल रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं, रनिंग कॉस्ट हो गया, बहुत सारे नाम दे सकते हो। तो सर रनिंग कॉस्ट कितना है, मेरा ये कहना है अगर मैं सस्ता वाला एयर कंडीशनर खरीदता हूं तो मेरा रनिंग कॉस्ट आएगा पच्चीस हजार रुपए पर एनम। ठीक है सर, बात सही। और, और इसके अलावा सर महंगा वाला एसी खरीदने से थोड़ा सा कम खर्चा लगेगा और ये आएगा बीस हजार रुपए पर एनम। अच्छा हाँ जी, और ऐसा नहीं है कि पांच साल बाद चलाकर मैं बेच नहीं सकता, मैं बेच सकता हूं सेल्वेज, क्योंकि सस्ता था इसलिए ये दस हजार रुपए में निकलेगा पा-, पांच साल बाद, और भले ही आठ साल हो गए क्योंकि महंगा एसी है तो ये मेरा पंद्रह हजार रुपए में निकलेगा। और मेरा कॉस्ट ऑफ कैपिटल मान लो पंद्रह परसेंट है, फिफ्टीन परसेंट, और मुझे बताना है which machine should be purchased, which machine should be purchased. हाँ, अब एक बात तो है, ये आने वाला आपका रिप्लेसमेंट डिसीजन में जबरदस्त यूज होने वाला है इसका। क्या कहीं भी कैश इनफ्लो दिया रहेगा? नहीं सर, एसी चलाने में कैसा कैश इनफ्लो, पैसा जाना ही जाना है, तो किसमें कम पैसा जाएगा वो देख लेते हैं। It means अब डिसीजन किस पे दोगे? Present value of cash outflow. लेकिन उसमें भी एक समस्या है, दोनों का लाइफ क्या है, अनइक्वल है। तो अब क्या काम करोगे, आउटफ्लो भी निकालना है, बिल्कुल सही, आउटफ्लो के बेसिस पे डिसीजन दोगे, और हमको लेना है equivalent annual present value of cash outflow. ठीक है जी, ठीक है सर, तो चलेगा स्टार्ट करें। हाँ, लोएस्ट कैश, बिल्कुल सही, इशिका सही बोल रहे, सब के सब बच्चे एक्सपर्ट है यार। मतलब पढ़ाने में जो मजा आ रहा है ना मुझे सीरियसली, आपके साथ लाइव क्लासेस में वो मजा ना मुझे रिकॉर्डिंग में नहीं आता। रिकॉर्डेड क्लासेस में तो मैं अकेला रहता हूँ, मजा नहीं आता। मजा तो इसी में है यार, मुझे आपके जवाब मिलते दिल खुश हो जाता है कि यार हाँ मैं कैसे बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, दिल खुश हो जाता है। चलो जी, बस आपके इसी तरह से जवाब आते रहे। सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं।
डिसीजन किस पे लेंगे? डिसीजन लिया जाएगा आउटफ्लो के बेसिस पे। अब हम लिख रहे हैं calculation of present value of cash outflow, calculation of present value of cash outflow. सबसे पहला काम क्या करना है? सबसे पहला काम करना है प्रोजेक्ट ए। प्रोजेक्ट ए का present value of cash outflow हमको निकालना है। मेरे साथ साथ बनाते जाइए, पीछे ना रह जाओ। सर एक तो हमारा एक लाख रुपए जाएगा, यस, पी वी सी ओ। मैं मान के चल रहा हूँ टैक्स नहीं है, अगर गलती से टैक्स दे दूंगा ना तो बैंड बज जाएगी। बहुत कुछ है टैक्स के वजह से, वो यहाँ नहीं करवाऊंगा, वो क्वेश्चन के साथ होगा सब। सर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, सर एक लाख जाएगा आज, बिल्कुल सही, प्लस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड जाएगा आ, कितने साल तक जाएगा सर? ये जाएगा पाँच साल तक, तो one divided by one point one five, एक दो तीन चार पाँच, और सर लास्ट में मिलेगा बेचने से दस हज़ार मिल जाएगा बेचने से, और उसका फैक्टर है point four nine seven, G T three point three five two, तो पच्चीस हज़ार into three point three five two plus एक lakh minus four nine seven zero. Once कोई नहीं है, मेरा ही कैलकुलेशन सबसे फास्ट है मुझे ऐसा लग रहा। One seven eight eight three zero, मुझे लग रहा था कि आप लोग मुझसे फास्ट हो, मेरा ही कैल, अब ये अलग बात है कि गलती हो जाए तो मैं कुछ कह नहीं सकता, वो आप बता देना मुझे। और सर अब हमको क्या निकालना है? अब हमको निकालना है इक्विवेलेंट एनुअल पीवीसी। हाँ one seven double eight three zero, बिल्कुल सही, ठीक। अच्छा मतलब मेरा गलत है, आप ऐसा बोल रहे हो कि ये दूसरे का है, अच्छा बी का, सॉरी।
सुनो, एक बात कर रहा हूँ, <clears throat> फालतू बातें मैं करता नहीं हूँ, पर एक मुझे याद आ गया किस्सा, इसलिए आपसे बात कर रहा हूँ। मेरी जो क्लासेस है ना, वो दिल्ली से हुई है सारी क्लासेस, सुन लो काम किया। और ऐसा नहीं है कि बहुत हम ब्रिलियंट स्टूडेंट रहे होंगे, बड़ी मुश्किल से रो धोकर पास किए थे। बीकॉम, बीकॉम की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है सर, बीकॉम तो रो धोकर। और सर टेंथ में क्या था, अगर मैं कहूँ कि टेंथ में, वैसे तो मुझे मैथ्स से लेना था, पर मैं उतना लंबी हिस्ट्री में नहीं जा रहा हूँ, मैं काम की बात कर रहा हूँ। तो जब दिल्ली में क्लासेस होती थी तो एक जोश था, बीकॉम के बाद गए थे एक्चुअली, तो क्लासेस होती थी, सर पूछते थे ना क्वेश्चन, तो एक जोश था कि यार वाओ सीए करना और अच्छे से करना, ढंग से करना। सबसे पहली वाली लाइन में जाकर बैठते थे हम लोग, मेरे दोस्त थे और मैं था पहली वाली लाइन में। अब हुआ क्या यार, सर क्वेश्चन पूछते थे और हमारे होश उड़ गए, और साइड वाले बच्चे, श्री राम कॉलेज के बच्चे थे, साइड वाले बच्चे इतनी स्पीड से आंसर देते थे यार, समझ में नहीं आता कि क्या करना है करके। अब सुनो, अब सुनना ध्यान से। एक दिन मैंने रात भर हॉस्टल में पढ़ा, रात भर पढ़ा और सबसे सामने जाकर बैठा। सर जो कल पढ़ाने वाले वो मैंने रात भर पढ़ा और सबसे सामने जाकर बैठा। और जैसे ही सर ने क्वेश्चन पूछा और सबसे पहला जवाब मेरा था, सबसे पहला, और इतनी खुशी हुई ना, बाकी सब कैलकुलेशन ही कर रहे हो, सबसे पहला मेरा जवाब। और जैसे ही मैंने जवाब दिया तो सर ने रिप्लाई किया कि आपका आंसर गलत है। भगवान कसम उसके बाद पीछे जाकर बैठा और कभी भी मेरे सामने, तो ऐसा नहीं है, इसलिए मैंने पूछा कि ये सही है या गलत है। तो मेरे ख्याल से इक्विवेलेंट आपने निकाल लिया होगा। डिवाइड किससे करना है? Divide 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 three point three five two, one seven eight eight three zero divided by three point three five two, answer five three three five zero. Project B बताओगे? प्रोजेक्ट बी, प्रोजेक्ट बी का निकाल लिया होगा। मुझे एनपीवी बताओ, मैं पीवीसीओ बताओगे? मैं पीओ पीवीसीओ नहीं निकाल रहा हूं, मेरे ख्याल से आपका आ गया होगा। PVCO Nishita five three three five zero, PVCO है पक्का। PVCO Tanishq two zero nine eight four three, two zero nine eight four three.
ठीक है, और इसका equivalent annual PVCO, equivalent annual PVCO, Nishant NPV नहीं बोलेंगे हम उसको, पीवीसीओ बोलेंगे। और 209843 बिल्कुल सही है। और मुझे, अ, इक्विवेलेंट बताओ यार, इक्विवेलेंट 46765, 46765, हाँ जी बिल्कुल सही। तो बताओ कौन सा वाला अच्छा है, कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए, कैश आउटफ्लो के बेसिस पे मुझे डिसीजन देकर बताओ, ये वाला अच्छा है कि ये वाला अच्छा है, कौन सा वाला प्रोजेक्ट करना चाहिए। कैश आउटफ्लो जिसमें कम होगा, और कैश आउटफ्लो किसमें कम है, प्रोजेक्ट बी में कम है, तो project B should be accepted. ठीक है, चलो जी, थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गया था, आगे चल रहा हूं मैं। फाइनली खत्म हमारे एग्जाम्पल, जो काम काम की चीज थी वो हो गया। सर अब क्या करना है जा रहा है, अब हम करने जा रहे हैं एक टॉपिक और बचा हुआ उसको भी खत्म करते हैं, फिर वापस हम अपने इन्फ्लेशन पे चलते हैं। तो ठीक है सर, स्टार्ट करते हैं। हम बात किसकी करेंगे, आईआरआर। आईआरआर मेरे ख्याल से सबको पता है क्या होता है, बस उस पे दो एग्जाम्पल लूंगा, छोटे-छोटे एग्जाम्पल, और फिर हम लोग आगे चलेंगे। एग्जाम्पल नंबर कौन सा था ये, एग्जाम्पल नंबर 4, बेसिक्स ही चल रहा है। आगे लिखोगे example number 5, example number 5, cost of project 1 lakh.
Cash inflows at the end of fifth year. मैं ना, मैं, मेरी बात समझो, मैं ऐसे प्रोजेक्ट में पैसा लगाने जा रहा हूँ जिसमें बीच में हर साल कुछ नहीं मिलने वाला है। आज रियल एस्टेट मान लो यार, आज पैसा लगाऊँगा, एक लाख की जमीन खरीदूँगा और पांच साल बाद बेच दूँगा। ठीक है सर, दो तीन चार पांच, और पांच साल बाद पैसा आएगा one eight four two four three. आज कितना लगाया? एक लाख। आज लगाया, छोड़ दिया और उसके बाद मैं पांच साल तक वेट करूँगा, पांच साल बाद मुझे पैसा एक साथ मिलेगा one eight two four three. तो बताइए आपने कितने परसेंटेज की कमाई किया? आईआरआर निकालना है। आईआरआर का मतलब आपने कितना परसेंटेज कमाया, that's it. Internal rate of return निकालने जा रहा हूं। कैसे निकालते थे, क्या करते थे, कुछ याद वाद है या फिर मुझे समझाना पड़ेगा सब कुछ? इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न निकाल रहा हूं। समझाना पड़ेगा, दिल खुश कर दिया। हाँ, आप इंटरपोलेशन से कर सकते हो, जिसको आप हिट एंड ट्रायल मेथड में बोलते हो, या, अ, आप जो भी नाम देना हो दे दो, ट्रायल एंड एरर मेथड भी बोल सकते हो। सुन लो, सबसे सिंपल तरीका, सबसे सिंपल, अगर मैं इस प्रोजेक्ट की बात करूँ, बिल्कुल ध्यान से समझाऊँगा, जो चीज समझाऊँगा बस सुनना है। आज कितना पैसा लगा रहे हो? एक लाख। याद रखना कि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आगे एक चैप्टर आने वाला है बॉन्ड्स, सिक्योरिटी वैल्यूएशन, बॉन्ड्स, और उसमें बहुत ही ज्यादा जरूरत पड़ती है आईआरआर की। तो यहाँ तो यूज है, तेरह परसेंट आंसर आ रहा है सभी लोगों का, तेरह परसेंट, थर्टीन, ग्रेट। पैसा कितना लगा रहे हो सर? एक लाख रुपये आज लगा रहे हैं। पैसा आएगा कितना सर? पैसा आएगा कैश इनफ्लो पांचवें साल में आएगा वन एट फोर सभी टू फोर थ्री। तो बताओ कितना कमा रहे हो? तो मेथड नंबर वन, मैं दोनों मेथड से करवा रहा हूं, दोनों मेथड से करवा रहा हूं।
Method number 1, डर्टी पावर से भी हो जाएगा, डर्टी पावर से हो गया 100% हो जाएगा, लेकिन मुझे दूसरा मेथड समझाना पड़ेगा एक्चुअली। मेथड नंबर 1 है कि सर हम कितना पैसा लगा रहे हैं, हम लगा रहे हैं, ये सब लिखना बेटे काम आने वाला है। मेथड नंबर 1, हम लगा रहे हैं सर 1 लाख रुपए। 13.15% तनिष्क का आंसर जो आ रहा है वो एक्यूरेट नहीं आ रहा। उसकी वजह क्या हो सकती है? उसकी वजह ये हो सकती है कि आप हिट एंड ट्रायल मेथड से कर रहे हैं, आप इंटरपोलेशन मेथड से कर रहे हैं। 1 लाख रुपए कितने साल में सर? 5 साल में, 1 प्लस आर फाइव, और कितना आ रहा होगा? 184 243। एक ये तरीका है यार, होता ना यार, 1 लाख रुपया लगाया और पांचवें साल में 184243 आएगा। तो सर उस हिसाब से R is equal to 184243 divided by 1 lakh power 1 by 5 minus 1 और लास्ट में क्या कर देना, इंटू 100। मेरे ख्याल से ये बात समझ में आती है सब लोगों के। और आंसर कितना आ जाएगा? 13%। ठीक ठीक। इस मेथड का नाम क्या है सर? इस मेथड का नाम है डर्टी पावर। अब काम की चीज है, अब सुनना ध्यान से, क्योंकि ना यार बच्चों को लास्ट में ऐसे ऐसे डाउट्स आते हैं, आपको विश्वास नहीं होगा कि यार ऐसे भी बच्चे पूछ सकते हैं। मालूम है क्या पूछते हैं, आपको विश्वास नहीं होगा। मैं भी पूछ लूं एक बार, मैं भी पूछ लूं एक बार, अगर ऐसा है, ऐसे डाउट्स किसी बच्चे ने मुझसे पूछा था, इसलिए मैं सोचा चलो आपसे भी पूछ लेता हूं। पैसा कब लग रहा है? 1 लाख, आ-, आंसर देना। ये जो 50,000 आएगा फर्स्ट ईयर में, ये कहां से आया सर? माल बेचेंगे ना सर, जो प्रोडक्ट बना रहा है उसको बेचोगे तो पैसा आएगा, ठीक है। वो डेली पैसा आएगा कि साल के आखिरी में आएगा? ये लास्ट दिन आएगा कि बेचने से डेली आएगा पैसा? माल बेचने से डेली आएगा कि लास्ट डे आएगा सीधा? सर ये तो डेली आएगा। जब डेली आएगा तो फैक्टर आप लास्ट डे का कैसे ले सकते हो सर? क्वेश्चन ये भी आता है बच्चों का। खैर वो तो आपको पता होगा।
चलो अब कर रहा है method number 2, last day आएगा, डेली आएगा। माल जो बेचोगे आप, आप कोई भी प्रोजेक्ट करो, मैन्युफैक्चर करके बेच रहे हो तो डेली आएगा। तो फिर आप जो डेली पैसा आएगा वो जो लास्ट डे, आपने तो सीधा लास्ट डे का लिया फैक्टर, सीधी सी बात, आप फैक्टर कब का ले रहे हो, लास्ट डे का, जबकि पैसा जो आएगा वो तो डेली आएगा, तो फिर आप फैक्टर लास्ट डे का कैसे ले सकते हो? क्वेश्चन बस ये था बच्चों का, ठीक है। वो एजम्पशन है, एजम्पशन है CAPITAL BUDGETING का। Method number 2, present value method, ये नाम यूज होगा। हाँ, may be during the day सही बोल रहे हो अंश, लेकिन कहानी कुछ और है। ड्यूरिंग द ईयर आएगा, ड्यूरिंग द ईयर ही आएगा, लेकिन जब हम उसको डिस्काउंटिंग करते हैं तो फर्स्ट ईयर के फैक्टर से करते हैं, फर्स्ट ईयर के एंड के फैक्टर से करते हैं। तो सवाल ये है कि जब cash flow during the year आ रहा है तो फैक्टर भी ड्यूरिंग द ईयर का लेना चाहिए ना, लास्ट ईयर, ईयर के एंड का क्यों फैक्टर लिया जाता है? तो सवाल बस इतना है कि CAPITAL BUDGETING की एक, अ, एजम्पशन है कि वो हम ड्यूरिंग द डे का कैलकुलेशन करना बहुत मुश्किल है, इसलिए हम ये एज्यूम करते हैं कि जो भी माल बिकेगा वो ईयर एंड में बिकेगा, जो भी पैसा आएगा वो ईयर एंड में आएगा, ऐसी एजम्पशन लेकर हम काम करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन ही बेकार था ये, तो आपको ऑटोमेटिक एजम्पशन ले लेना चाहिए कि लास्ट डे आएगा। अब सुनोगे, आईआरआर जो है, आईआरआर जो है अब मैं निकालने जा रहा हूं, जा रहा हूं प्रेजेंट वैल्यू मेथड से, ठीक है। अब मुझे यहां आपका साथ चाहिए, प्लीज साथ चाहिए, ठीक है। अब सुनना ध्यान से, एक लाख मतलब, एक लाख मतलब सर ये हो गया प्रेजेंट वैल्यू। मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूं, सुनना ध्यान से, इसी को मैं लिखने की कोशिश कर रहा हूं। एक लाख।
one eight four two four three, हाँ sir, divided by one plus R power five. हाँ बोलो, लिखा जा सकता है कि नहीं लिखा जा सकता? सर लिखा जा सकता है, बस आपने इसी को तो डिवाइड किया ना। हाँ, इसको क्या बोला जाता है सर? इसको बोला जाता है present value of cash outflow. Agree? Sir इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है सर ये कैश इनफ्लो है, कैश इनफ्लो है, लेकिन डिवाइड तो मैं यार इससे कर रहा हूं ना, वन प्लस आर पावर फाइव से। हाँ तो सर इसको नाम तो बोलो, इसका क्या है? सर इसका नाम है present value of cash inflow. हाँ, जब सीए इंटर में पढ़ा था तो आपने एक बात पढ़ा होगा कि ये जो रेट है, ये जो आईआरआर है, एक ऐसा रेट है जिसपे present value of cash outflow बराबर हो जाता है present value of cash inflow के। नाम सुना है ऐसा कुछ? हाँ सर, ये स्टेटमेंट पक्का पढ़ा होगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है आपको, इसलिए ये सारी मेहनत चल रही है। हर चीज हम देखो यार, मेरी बात समझो आप, यही तो आईआरआर है, बिल्कुल सही, यही आईआरआर है। अब मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, सुन लो मेरी बात पहले। आ, बच्चे बोलते सर थोड़ा सा स्लो चलोगे, मेरा ये कहना क्योंकि एक ही अटेम्प्ट देना है हम लोगों को, हमको नहीं चाहिए कि यार इस बार समझ में नहीं आया तो अगली बार देख लेंगे, अगली बार समझ में नहीं आया तो उसके बाद कहीं और क्लास ले लेंगे, उन सब चक्करों में कोई फायदा नहीं है। एक ही बार पढ़ते, ढंग से पढ़ते हैं और फिर कुछ भी आ जाए हम लोग तैयार हैं। मुझे आपका साथ चाहिए, भले ही क्लास मुझे, क्योंकि इस मंथ थोड़ा सा मेरी और एक बैच चल रही है, पर जैसी बैच खत्म होती है आगे से नेक्स्ट मंथ से मैं आपकी जो क्लास नौ बजे है उसको मैं नाइन थर्टी भी कर सकता हूँ। बात समझने की कोशिश करना, भले ही वो पंद्रह बीस मिनट में थोड़ा सा ब्रेक लेके करूंगा, एक साथ नहीं पढ़ाऊंगा। कोर्स मुझे नवंबर तक आपको खत्म करना, कोर्स के लिए फोन आ रहा है सर कोर्स नवंबर एंड तक मुझे खत्म करना है, तो मेरी कोशिश रहेगी कि थोड़ा सा जो नौ बजे का टारगेट है उसको थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया जाए, ब्रेक देकर करूंगा, ठीक है, पर पढ़ाऊंगा एक एक चीज, वो मेरी ड्यूटी है कि मैं आपको कैसे पढ़ा रहा हूं वो मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बस मुझे साथ दे देना, मैं छोड़ूंगा नहीं, मुझे मालूम है एग्जाम हम छोड़ेंगे नहीं, चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए, ठीक है सर। अभी क्या करना है, PVCO is equal to PVCI, तो एक स्टेटमेंट, अच्छा नौ बजे से एफआर के लेक्चर रहते हैं क्या आपके? ठीक, नहीं क्लासेस तो इवनिंग में ही चलेगी, वो अभी मैं बाद में <laughs> सुनो सुनो मैं क्लासेस के मैटर पे आपके साथ मैं जूम मीटिंग करूंगा ना, उस मैटर संडे वनडे को हम बात करेंगे सारे मैटर पे अभी, ठीक है सर। तो प्लीज एक स्टेटमेंट लिख दिया जाए।
IRR is a rate at which PVCI is equal to PVCO या फिर NPV is equal to 0, NPV is equal to 0 या फिर PI is equal to 1। हाँ सर, ये तो सी इंटर में पढ़ा है। बस बस बच्चों का जो क्वेश्चन आया था वो ये आया था, सर आप कैसे बोल सकते हो कि आईआरआर पे PVCO is equal to PVCI आएगा, या आप कैसे बोल सकते हो कि सर आईआरआर एक ऐसा रेट है जिसपे एनपीवी जीरो है, इसके पीछे लॉजिक क्या है? लॉजिक क्या है? यही तो लॉजिक है डर्टी पावर। बस मैं डर्टी पावर ही को तो लिखा है, अलग तरीके से लिखा हूँ डर्टी पावर को, दैट्स इट। अब ट्रायल एरर में करते क्या है सर, इसमें करेंगे कैसे? इसमें हम फ्यूचर का कैश फ्लो क्या है ये हम एनपीवी निकालने की कोशिश करेंगे और टारगेट क्या रहेगा, एनपीवी जीरो आना चाहिए। ऐसा क्या, ऐसा कौन सा रेट लिया जाए कि एनपीवी जीरो आ जाए। तो सर रेट पता करने का तरीका है क्या? तरीका है, लेकिन अभी मैं उन तरीकों पे नहीं जा रहा हूं। ऐसा हाँ, दो रेट लेने पड़ेंगे, पर कौन से दो रेट? पहला रेट कौन सा लिया जाए, पहला रेट कौन सा लिया जाए ये हमको पता नहीं, किया किया जाए ये समझ में आ नहीं रहा है। तो अगर हमारे पास कुछ नहीं है, हालांकि बेस होता है वो सब बॉन्ड वैल्यूएशन में पढ़ने को मिलेगा, पर अब एक बात समझ लो, अगर हम लोगों को कुछ नहीं पता है तो हम कोई भी एक रेट एज्यूम कर लेते हैं और सबसे अच्छा रेट है मेरे ख्याल से टेन परसेंट, हम टेन परसेंट से काम करते हैं। तो पहले हमने किससे काम किया, let assume discounting rate ten percent. पहले हमने टेन परसेंट डिस्काउंटिंग रेट से काम किया और हम क्या निकालने की कोशिश कर रहे हैं, हम निकालने की कोशिश कर रहे हैं एनपीवी, और एनपीवी कैसे निकलता है, पीवीसीआई माइनस पीवीसीओ, और कोशिश क्या रहेगी कि एनपीवी क्या आ जाए, जीरो। मॉर्निंग नहीं होगी, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, कमिटमेंट है आपके साथ मेरा। एनपीवी क्या आ जाए, जीरो।
तो सर पीवीसीआई टारगेट क्या है? टारगेट ये है कि 10% से अगर डिस्काउंटिंग करे तो एनपीवी जीरो आ जाए। और भगवान से प्रार्थना करो, हे भगवान जीरो ला दीजिए, बस वही करने वाला हूं मैं। तो सबसे पहले बोलो पैसा कितना आएगा, one eight four two four three divided by one point one zero, और पावर क्या करूंगा, वन पॉइंट वन जीरो नहीं यार, हाँ वन पॉइंट वन जीरो ही तो ले रहा है, पावर फाइव और माइनस क्या करूंगा एक लाख, और भगवान से प्रार्थना करूंगा कि जीरो आ जाए। अगर जीरो आ गया तो यही तो आईआरआर है दस परसेंट। तो sir one eight four two four three divided by one point one zero, एक दो तीन चार पाँच माइनस एक लाख, तो सर ये आ गया चौदह हजार चार सौ, फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड। मजा नहीं आया। अब रेट कौन सा लिया जाए, अब रेट कौन सा लिया जाए, दस परसेंट से कम कि दस परसेंट से ज्यादा? रेट कौन सा? चौदह हजार चार सौ बिल्कुल सही, सभी का एनपीवी आ रहा है चौदह हजार चार सौ। हमारा टारगेट है जीरो लाना। तो सवाल है कि दस परसेंट से कम लिया जाए कि टेन परसेंट से ज्यादा लिया जाए? सर टेन परसेंट से ज्यादा। जितना डिस्काउंटिंग रेट बढ़ेगा, जितना डिस्काउंटिंग रेट बढ़ेगा, जितना कॉस्ट ऑफ कैपिटल बढ़ेगा, उतना एनपीवी गिरेगा। बहुत ही बढ़िया कॉन्सेप्ट है और आने वाला है, ज्यादा लेना पड़ेगा और ये बॉन्ड वैल्यूएशन में आएगा। जितना रेट बढ़ेगा तो रेट कोई भी ले ले सर, कौन सा ले ले जिस पे एनपीवी जीरो आ जाए, इस दस परसेंट से ज्यादा ही लेना पड़ेगा, बिल्कुल सही। कौन सा ले, कौन सा रेट लूं कि मेरा एनपीवी जीरो आ जाए? सर ज्यादा ले लेते हैं, कितना ले लेते हैं, फिफ्टीन परसेंट ले लेते हैं। अच्छा सर, अब दूसरा डिस्काउंटिंग रेट ले रहा हूं मैं फिफ्टीन परसेंट, और मुझे लग रहा है कि पक्का जीरो आ जाएगा फिफ्टीन। ठीक है जी, फिफ्टीन परसेंट लिया और फिर भगवान से क्या प्रार्थना करूंगा, हे भगवान एनपीवी जीरो आ जाए। One eight four two four three divided by one point one five power five minus एक lakh. One eight four two four three divide one point one five, एक दो तीन चार पाँच माइनस एक लाख। ओहो, ये तो माइनस में आ गया, eight three nine eight nine nine ले लेते, एट थ्री नाइन नाइन, बिल्कुल। और हमें एनपीवी क्या चाहिए, जीरो। तो अब क्या करना पड़ेगा, इंटरपोलेशन।
बोलो, जब सर हमने रेट लिया था टेन परसेंट, जब हमने रेट लिया था टेन परसेंट, आप फॉर्मूला लगा के कर सकते हो, फॉर्मूला मुझे याद नहीं रहता, मैंने कॉमन सेंस लगा के करूंगा। जब रेट लिया था टेन परसेंट तो सर एनपीवी आया था कितना? एनपीवी आया था सर, एनपीवी आया था फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड, बिल्कुल सही। जब हमने टेन परसेंट लिया था तो एनपीवी आया था फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड। और सर जब रेट हमने फिफ्टीन परसेंट लिया तो सर एनपीवी आ गया, और कितना हो गया एनपीवी? सर एनपीवी हो गया three nine eight three nine nine. हाँ सर, तो सर पूरी पिक्चर तो ये है कि जैसे ही हम रेट बढ़ाए पांच परसेंट से एनपीवी में चेंज हो गया। यस, कितने परसेंट का चेंज हुआ, कितने रुपए का चेंज हुआ? Fourteen four four hundred plus eight three nine nine, तो सर ये चेंज हो गया टू टू सेवन नाइन नाइन। ध्यान से समझना। अच्छा सर, मतलब पहले पॉजिटिव एनपीवी था, पॉजिटिव, अब पॉजिटिव से जीरो और जीरो से नेगेटिव, मतलब कितने रुपए का चेंज हो गया? Two two seven nine nine. मतलब सर रेट के बढ़ाने से एनपीवी गिरता है, गिरता है सर, लेकिन हमें इतना कम नहीं करना है सर, हमें तो बस कहां तक पहुंचना, हमें तक जीरो तक पहुंचना है। It means हमें डाउन करवाना है, पर कितना डाउन करवाना? फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड से डाउन करवाना है, दैट्स इट। तो हो गया। IRR is equal to ten तो लगेगा लगेगा, प्लस पांच पे two two seven nine nine, तो फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड के लिए कितना? ये तो आता है यार, इस पे मैं क्यों आपको five divided by two two seven nine nine into fourteen thousand four hundred plus ten, thirteen point one six percent correct answer. मेरे ख्याल से ये सबको आता है, तो इस पे मैं मेहनत ना भी करूं तो चल जाएगा ना, इंटरपोलेशन करना मेरे ख्याल से ये तो सभी को आता होगा, जिसको नहीं आता ये लॉजिक के साथ है। Thirteen point one five percent, one six percent, ठीक है, चल जाएगा।
और जिनको नहीं आता है या, या तो आप फॉर्मूले से कर लीजिए, फॉर्मूले से जो आपको करना है, फॉर्मूला भी पता है एक्स माइनस, आप ये स्लोप वाला है ना यार, आप, आपको पता है इसी से एक फॉर्मूला बना, आपको विश्वास नहीं होगा मालूम है, इसी से तो एक फॉर्मूला बना इंटरपोलेशन से, मालूम है और कौन से फॉर्मूले बने हैं, ये करते हो ना, R F plus R M minus R F beta, beta of market होता है, और यहाँ बीटा ऑफ, ऐसा कुछ इक्वेशन है हमारा R C A P M, C A P M बना कहाँ से है, यहीं से तो बना है सी ए पी एम। खैर जब सी ए पी एम करवाऊंगा तब बात करूंगा, अब बहुत ज्यादा टाइम पास नहीं। ठीक है सर, बात समझ में आ गई है, इसको अभी रफ कर ले। ठीक है, डिसीजन इंपॉर्टेंट है। अब मैं जो बोलने जा रहा हूँ, मुझे I R के बेसिस पे कैसे डिसीजन दोगे? नहीं, टेन और फिफ्टी इनका कहना है, किसी बच्चे का कहना है सर एक दस परसेंट रेट ले लेते हैं और एक पंद्रह क्यों ले लेते हैं, पचास ले लेते हैं, तो क्या आंसर यही आएगा? आंसर यही नहीं आएगा, आंसर नहीं आएगा क्योंकि जितना गैप बढ़ेगा उतना एरर आएगा। ये भी करेक्ट नहीं है। अगर आपका कहना कि थर्टीन पॉइंट वन सिक्स करेक्ट है, करेक्ट नहीं है आंसर, तो एक्यूरेसी में बोलूं तो तेरह परसेंट है, पर ये ट्रायल एंड एरर मेथड से अप्रोक्स आंसर आता है और आंसर पॉइंट टू फाइव परसेंट इधर उधर चल जाएगा। पर गैप जितना बढ़ाते जाओगे, दस और बीस करोगे तो आंसर और वेरी होगा, दस और तीस करोगे तो आंसर और वेरी होगा। इसलिए कोशिश करना पांच परसेंट का गैप अलाउ है, चल जाता है। वेरिएशन आप ज्यादा लोगे तो वेरिएशन ज्यादा आएगा। ठीक है जी, हाँ जी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आईआरआर के बेसिस पर कैसे डिसीजन, डिसीजन लिया जाता है? आएगा आईआरआर इसलिए पूछ रहा हूं। इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न के बेसिस पे कैसे डिसीजन लिया जाता है? अगर आईआरआर ज्यादा है, अगर किसी प्रोजेक्ट में हम पैसा लगा रहे हैं और उस प्रोजेक्ट से कमाई है दस परसेंट की, ये हम, और हमने पैसा उठाया है उस प्रोजेक्ट से कमाई है तेरह परसेंट की और हमने पैसा उठाया है दस परसेंट पर, तो यार दस परसेंट पर पैसा उठाया है और तेरह परसेंट की कमाई हो रही है, इट मीन्स क्या हमको प्रोजेक्ट एक्सेप्ट कर लेना चाहिए? यस। आईआरआर के बेसिस पे डिसीजन कैसे लिया जाता है? अगर आईआरआर ज्यादा है, किससे ज्यादा है? कॉस्ट ऑफ कैपिटल से, तो प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। एग्री।
चलो समझदार बच्चों, ऐसा है तो एक क्वेश्चन का जवाब दे दो, गहराई से सोचना, गहराई से, और जवाब दोगे आराम से सोच के। और मैं सबको देख रहा हूं कि कितने बच्चे जवाब देते। अगर, अगर एनपीवी पॉजिटिव है, सर फिर से बोलो, अगर एनपीवी पॉजिटिव है, अगर एनपीवी पॉजिटिव है तो एनपीवी के हिसाब से क्या प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए? हाँ ना सर, अगर एनपीवी पॉजिटिव है मतलब सर दस परसेंट के हिसाब से एनपीवी निकाला होगा। हाँ, दस परसेंट के हिसाब से एनपी, कॉस्ट ऑफ कैपिटल पे ही तो एनपीवी निकालते हैं। हाँ सर, दस परसेंट के हिसाब से आपने एनपीवी निकाला और एनपीवी पॉजिटिव है तो एनपीवी के हिसाब से प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए। कितने परसेंट के हिसाब से निकाला था? दस परसेंट। ठीक है सर। और अगर एनपीवी पॉजिटिव है, इंपॉर्टेंट, अगर एनपीवी पॉजिटिव है तो क्या आईआरआर कितने परसेंट के हिसाब से था? दस परसेंट के हिसाब से। तो क्या आईआरआर दस परसेंट से कम आएगा कि दस परसेंट से ज्यादा आएगा? अगर एनपीवी पॉजिटिव है टेन परसेंट पे तो आईआरआर दस परसेंट से ज्यादा आएगा कि कम आएगा? मैंने टेन परसेंट पर एनपीवी निकाला जो कि है पॉजिटिव, तो आईआरआर टेन से ज्यादा आएगा या कम आएगा? ज्यादा, हाँ बिल्कुल, एग्री एग्री, ज्यादा आएगा। इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये हुआ सर कि अगर एनपीवी के हिसाब से एक्सेप्ट तो आईआरआर के हिसाब से भी एक्सेप्ट ही आएगा। इसका मतलब ये हो गया सर कि आईआरआर के हिसाब से जो डिसीजन, एनपीवी के हिसाब से डिसीजन जो आता है वही डिसीजन आईआरआर के हिसाब से आता है, दोनों में कभी कॉन्फ्लिक्ट हो ही नहीं सकता। एग्री? अगर आईआरआर के हिसाब से, अगर एनपीवी के हिसाब से आए एक्सेप्ट तो आईआरआर के हिसाब से भी एक्सेप्ट ही आएगा, आईआरआर के हिसाब से रिजेक्ट आ ही नहीं सकता। क्या आप लोग सहमत हो मेरे स्टेटमेंट से? हे भगवान, नहीं बोल दिया सीधे सीधे। साक्षी का भी कहना है नहीं, नो, मतलब आईआरआर और एनपीवी में कॉन्फ्लिक्ट आ सकता है, आप ये कहना चाहते हो। इट मींस एनपीवी के हिसाब से आ जाएगा एक्सेप्ट, पर आईआरआर कहेगा रिजेक्ट। ठीक है।
अभी तो मैं निकल रहा हूँ आगे, ठीक है, अभी इतना टाइम नहीं है कि आपसे डिस्कस कर दूँ। कॉन्फ्लिक्ट आ सकता है, दोनों से डिसीजन अलग-अलग आ सकते हैं, लेकिन अगर सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट है ना तो आईआरआर के हिसाब से जो डिसीजन आएगा वही एनपीवी के हिसाब, अगर सिंगल प्रोजेक्ट है तो। पर अगर दो प्रोजेक्ट है तो आईआरआर के हिसाब से डिसीजन ए आएगा और एनपीवी के हिसाब से आएगा कि बी एक्सेप्ट करो और आई, वो हमने पढ़ा हुआ है सीए इंटर में, ये सारी चीजें पढ़ते थे कि कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, क्यों हो सकता है, क्या वजह है, आईआरआर अलग बता रहा है, रैंक अलग हो सकती है आईआरआर और एनपी, वो हमने पढ़ लिया। लेकिन एक ही प्रोजेक्ट है, एक ही प्रोजेक्ट है तो आई एनपीवी अगर यस बोलेगा तो आईआरआर भी यस ही बोलेगा, ये आपको समझना पड़ेगा। ठीक है, अब हमारा काम खत्म हो गया। हाँ, सिंगल में यस बोला, बिल्कुल सही बोले, सिंगल में दोनों के हिसाब से एक ही आंसर आएगा। लेकिन अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रपोजल है, एक से ज्यादा प्रोजेक्ट है, तो किसी का में ए आ सकता है और किसी में बी आ सकता है, और क्यों आ सकता है ये आपने सीए इंटर में पढ़ रखा है। चलो जी, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं क्लास। देख लो टाइम क्या हुआ है। है। अब जितना भी हमारे पास टाइम है, आधा घंटा है, और अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं क्लास, और पहला टॉपिक करने जा रहे हैं सीए फाइनल का, इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग। सभी को बुक मिल गई होगी क्योंकि बुक से हम क्वेश्चन कर सकते हैं आज। Second, inflation and capital budgeting. Inflation in capital budgeting या inflation and capital budgeting. Sir book नहीं मिला है, कोई बात नहीं, मिल जाएगा। आज वैसे बुक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैंने कहा ना कि अभी जो है, अ, जो क्लासेस है आज बेसिक्स मुझे समझाना, इन्फ्लेशन एंड कैपिटल बजटिंग। बस इतना बताओ, क्या ये टॉपिक आपके सीए इंटर में था? सीए इंटर का तो मेरा वीडियो डाला है यूट्यूब में, झूठ तो आप बोल नहीं सकते।
हाँ जी, बुक्स के मैटर पे मैं बात नहीं करूँगा, मेरा सिंपल सा क्वेश्चन है, बुक्स के मैटर में मैं आपके क्लास के बाद बात कर लूँगा। क्वेश्चन ये है, क्या इन्फ्लेशन CAPITAL BUDGETING में सीए इंटर में था या नहीं था? सर मान के चलो नहीं था, ठीक है, पढ़ा नहीं शायद। हाँ ये सबसे अच्छा, सर पढ़ा नहीं, आपको फीस दिया, आप पढ़ाइए, गुड। तो अब मैं पढ़ा रहा हूँ। हाँ जी, मैं, मैं पढ़ाऊँगा, आप टेंशन मत लो। सवाल सुनना ध्यान से, बहुत इजी टॉपिक है और यकीन मानो एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, सुनो कि अब जो पढ़ने वाले हैं, क्या ये सिलेबस पहले सीए फाइनल में था? ये जो चैप्टर है एडवांस्ड CAPITAL BUDGETING, क्या ये चैप्टर पहले था सर सीए फाइनल में? यस, अभी नहीं था और मैंने पढ़ाया है सीए फाइनल में। ये एक जमाने पहले था, उस समय एसएफएम ही नाम था, CAPITAL BUDGETING था, CAPITAL BUDGETING। और आपको यकीन नहीं होगा, ये इंटर में जो CAPITAL BUDGETING आपने पढ़ा है ना, एक एक क्वेश्चन देखा है मैंने, ये इंटर में जो CAPITAL BUDGETING पढ़ा हुआ है उससे कई गुना ज्यादा इजी यहाँ है। बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल सिंपल चैप्टर, यहाँ ज्यादा टेंशन ही नहीं है। ठीक है चलो ध्यान से मेरी बात समझना, अभी मैं लिखवा नहीं रहा हूँ, बस आपसे कुछ पूछ रहा हूँ, आंसर देना। कोई लिखेगा नहीं, जब मुझे लिखवाना रहेगा मैं लिखवा दूँगा, ठीक। हाँ, आप ऐसा समझ सकते हो, बिल्कुल इजी है, आप ये टेंशन मत लेना कि क्या है, आप का शुरू से लेकर आखिरी तक सारी चीजें मैं पढ़ाने वाला हूँ। Cost of project, sir cost of project कितना है? कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है 1 लाख रुपए, ठीक है सर। कोई लिखेगा नहीं, बस सुनना है और आंसर देना है। हम ना, हमारा अनुमान है कि यार हम किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हैं, ठीक है सर। सर लाइफ कितनी है? लाइफ है 5 साल, 5 साल लाइफ हो गई, ठीक है सर। सर क्या कुछ बना रहे हो क्या? हाँ, मैं जिस प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा हूँ उसमें मैन्युफैक्चरिंग वाला काम कर रहा हूँ, और मैन्युफैक्चरिंग किस चीज़ का कर रहा हूँ? कैलकुलेटर का। कैलकुलेटर बनाने वाला हूँ मैं। बहुत सारे सीए वाले बच्चे कैलकुलेटर मांगते, पूछते कि बताओ सर कौन सा वाला कैलकुलेटर, मैंने कहा ये वाला कैलकुलेटर, चलो यही बनाता हूँ। तो मैं कैलकुलेटर का बिजनेस करने वाला हूँ, इसी की मैन्युफैक्चरिंग कर रहा हूँ। और मेरा अनुमान है first year, second year, third year, fourth year, fifth year में कितने कितने यूनिट्स बनाकर बेचोगे, क्या अनुमान है? अनुमान है एस्टिमेशन। और मेरा अनुमान है कि मैं यहाँ 5000 यूनिट्स बना लूँगा, 5000 यूनिट।
और यहाँ भी बना लूँगा पाँच हजार यूनिट्स बनाकर बेच दूँगा। और सर यहाँ कितना यूनिट्स बनाओगे? दस हजार यूनिट्स बनाओगे। इस तरह से काम चलते रहेगा। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं। ठीक है सर, ठीक है। तो ये कैलकुलेटर मैं बनाकर बेचने वाला हूँ। ठीक है सर। सर प्राइस क्या चल रहा, क्या चल रहा होगा अभी इसका मार्केट में प्राइस, कोई बता सकता है? सर इसका प्राइस क्या चल रहा है, कितने में खरीद रहे हो आजकल कैलकुलेटर? चलो बता दो कितने में खरीदा, एक आध कैलकुलेटर कोई ना कोई तो अभी अभी हाल में खरीदा होगा। क्या चल रहा है प्राइस? सर कैलकुलेटर का प्राइस अभी जो चल रहा है वो दो सौ रुपये चल रहा है। दो सौ बोलना आसान लगता है, डेढ़ सौ रुपये, हे भगवान छोड़ दो, मैं खुद ही लिख लेता हूँ, मैं खुद ही लिख लेता हूँ। ठीक, दो सौ रुपये चल रहा है कैलकुलेटर का प्राइस। ठीक है, ठीक है सर। अब मेरा अनुमान देखो मैं क्या सोच रहा हूँ, आराम से सुना। हो गया, हो गया, हो गया, समझ गया, मैंने गलत क्वेश्चन पूछ लिया था आपसे, मुझे नहीं पूछना चाहिए था, मेरी गलती है। ठीक, अब मेरा ये कहना है कि दो सौ रुपये प्राइस चल रहा था, दो सौ रुपये प्राइस चल रहा। अब मैं अनुमान लगा रहा हूं यार, पहले साल तो पांच हजार यूनिट्स, पांच हजार कैलकुलेटर इंटू दो सौ के हिसाब से, तो पहले साल वाह कितना सारा है दो सौ के हिसाब से, और दूसरे पांच हजार इंटू दो सौ और दस हजार इंटू दो सौ, इस तरह से मैंने अनुमान लगाया कि पहले साल कितने की बिक्री होगी, दूसरे साल कितने की बिक्री होगी, तीसरे साल कितने का सेल्स होगा, चौथे साल कितने का सेल्स होगा, और मैं अनुमान लगाए जा रहा हूं। यहां तक ठीक है। पर एक चीज तो मैं भूल ही गया, वह है इन्फ्लेशन। ये जो प्राइस है, ये जो प्राइस है जो दो सौ रुपए है, ये तो मैंने आज के परचेसिंग पावर के हिसाब से अनुमान लगाया, मैंने आज के रेट को बेस लिया, आज के रेट को। लेकिन एक चीज और है ना यार, इन्फ्लेशन, उसको कैसे भूल सकता हूं। It means ये जो है ये आज का, आज के हिसाब से, आज के परचेसिंग पावर के हिसाब से कैश फ्लो है, जबकि जरूरी नहीं है कि जो कैलकुलेटर आज दो सौ रुपए का है वो एक साल बाद भी मुझे दो सौ रुपए का मिलेगा। हो सकता है इन्फ्लेशन है इसमें, हो सकता महँगा हो जाए। हाँ सर, और मेरा कहना है कि इन्फ्लेशन है मान लो दस परसेंट पर एनम, इन्फ्लेशन है दस परसेंट पर एनम, तो दो सौ प्लस दस परसेंट, बताओ एक साल बाद कितने का पड़ेगा ये कैलकुलेटर? सर बेचोगे तो कितने का बिकेगा? अगर मैं कहूं अब भी इस कैश फ्लो को देख रहा हूं, पांच हजार इंटू दो सौ, पांच हजार इंटू दो सौ, तो कितना हो गया? दस लाख।
पर इन्फ्लेशन है मान लो दस परसेंट, इन्फ्लेशन है दस परसेंट, तो फिर एक साल बाद का कैश फ्लो आएगा पांच हजार इंटू दो सौ बीस, तो सर ये आ गया ग्यारह लाख। इन्फ्लेशन को आप कैसे भूल सकते हो? आपका जो अनुमान था, आप जो रेट निकाल, अभी तक जो काम हो रहा था सर, अभी तक जो काम हो रहा था कैपिटल बजटिंग में जो भी कर रहे थे, हम इन्फ्लेशन को कंसीडर नहीं कर रहे थे, लेकिन अब अगर इन्फ्लेशन दिया है तो इन्फ्लेशन को कंसीडर तो करना पड़ेगा। ये कब का प्राइस है बता सकता है कोई? ये दस लाख रुपए ये कब आने वाला है? आज आने वाला है कि एक साल बाद आने वाला है? सोच समझ के बोलना। ये जो दस लाख रुपए है ये आज आने वाला है कि एक साल बाद आने वाला है? ये जो दस लाख रुपए है ये आज आने वाला है कि एक साल बाद आने वाला है? जवाब नहीं दोगे मैं आगे नहीं बढ़ूंगा। एक साल बाद, बिल्कुल सही। आज नहीं आने वाला है, बेस आज का लिया, एक साल बाद आने वाला, हंड्रेड परसेंट सही। ये भी एक साल बाद आने वाला, ये भी एक साल बाद आने वाला। बस यही सुनना चाहता था, यही सुनना चाहता था। जब बिकेगा, जब बिकेगा मतलब एक साल बाद, और ये पैसा भी एक साल बाद ही आने वाला। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि ये आज आने वाला है, ये भी एक साल बाद आने वाला है, ये भी एक साल बाद आने वाला है, पर इसमें इन्फ्लेशन नहीं है और इसमें इन्फ्लेशन को कंसीडर कर लिया है। तो सर इसका नाम क्या है? नामकरण तो करना पड़ेगा भाई। यस, इसका नाम है जिसमें इन्फ्लेशन नहीं होता है उसको क्या बोलते? उसको बोलते हैं real cash flows. Real cash flow, real cash flow का मतलब विदाउट इन्फ्लेशन, और जिसमें इन्फ्लेशन को कंसीडर कर लिया जाता है उसका नाम क्या है? उसको बोला जाता है नॉमिनल कैश फ्लोस। दो कैश फ्लो है, एक रियल कैश फ्लो और एक है nominal cash flow. Real cash flow का मतलब विदाउट इन्फ्लेशन और नॉमिनल कैश फ्लो का मतलब इन्फ्लेशन को, अ, कंसीडर करके कितना कैश फ्लो आएगा। ठीक है, मुझे ना इतना आसान टॉपिक है, बस मुझे दो चीजें, कुछ नहीं है यार इसमें तो, ये तो इसमें तो कोई सीएफएटी भी नहीं निकालना है, इतना आसान टॉपिक है। इसमें बस ये काम करना है कि सर आपको क्या दे देगा, आपको रियल कैश फ्लो दे देगा और इन्फ्लेशन का रेट दे देगा और कहेगा कि चलो नॉमिनल कैश फ्लो निकाल कर बताओ। हे भगवान, कौन नहीं निकाल सकता, आराम से काम हो सकता।
और एक होता है रियल कैश फ्लो नॉमिनल। मुझे दो चीजें समझानी है, एक समझाना रियल कैश फ्लो और नॉमिनल कैश फ्लो, और एक समझाना रियल डिस्काउंटिंग रेट और नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट, और हमारा इन्फ्लेशन खत्म, और कुछ ज्यादा करना नहीं है, ठीक है। और फिर मैं इसके कॉन्सेप्ट पे चलूंगा। पहला काम होगा कैलकुलेशन, फिर होगा कॉन्सेप्ट। तो पहला लिखने जा रहे हैं अब, सबसे पहले कैलकुलेशन वाली बात करेंगे, पहले कॉन्सेप्ट वाली है कैलकुलेशन। एक बार कैलकुलेशन समझ में आ गया तो कॉन्सेप्ट्स ऑटोमेटिक फिर हम लेते हुए चलेंगे। तो पहला पार्ट, पहला काम आज क्या करना है, Calculation of, calculation of nominal cash flow from real cash flow. Nominal cash flow, now nominal cash flow मतलब नॉमिनल कैश फ्लो का नाम बताओ, इसको क्या बोलना, इसमें इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन को कंसीडर कर लिया है कि नहीं कर लिया? सर कर लिया है। तो nominal cash flow it means, मैं यहां लिखवा दे रहा हूं, आफ्टर कंसिडरिंग इन्फ्लेशन या आफ्टर रिकॉग्निशन इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन को कंसीडर करने के बाद, इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन सबसे अच्छा। और दूसरा क्या, real cash flow without inflation.
इसका एक फॉर्मूला है, लेकिन फॉर्मूला हमको यूज नहीं होगा, पर क्योंकि किताबों में फॉर्मूला लिखा हुआ है, आपके स्टडी मैटर में फॉर्मूला लिखा हुआ है, इसलिए मैं लिखवा रहा हूं। हालांकि उस फॉर्मूले का हम यूज नहीं करेंगे, कॉमन सेंस है यार। अगर मैं कहता हूं यार बताना, पचास रुपए था, पचास रुपए नहीं था, कितना था, दो सौ रुपए था कैलकुलेटर का प्राइस आज का। मैं कहता हूं यार दस परसेंट इन्फ्लेशन जोड़ना है, तो बताओ एक साल बाद प्राइस क्या होगा? आप ही ने बताया दो सौ बीस, आप ही ने बताया ना दो सौ बीस। ठीक है सर, फिर से प्रॉब्लम आ रही है, पर चलो ठीक है। दो सौ प्लस दस परसेंट दो सौ बीस। अच्छा मैं कहता हूं दो साल बाद क्या होगा, तो दो साल बाद भी बता सकते हो, ऐसा कुछ है नहीं। तो फॉर्मूला मैं फिर से बोल रहा हूं, इस फॉर्मूले का यूज मैं नहीं करूंगा, मैं नहीं करूंगा फॉर्मूले का यूज। सर फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला है nominal cash flow is equal to real cash flow one plus I to the power N. क्या किसी को एक्सप्लेन करने की जरूरत है कि ये बात समझ में आ चुकी है? ये फॉर्मूला क्या मुझे एक्सप्लेन करना चाहिए? सोच समझ के बोलना। मुझे नहीं लगता कि इस फॉर्मूले के लिए मुझ मेरी ज़रूरत पड़ेगी या फ्यूचर में हम कभी इस फॉर्मूले को यूज भी करेंगे, ज़रूरत ही नहीं है यार। 200 में 10% बढ़ाना है तो 220, 200 में 10% दो साल बाद बढ़ाना, तो मुझे नहीं लगता कि इसको क्या एक्सप्लेन करूंगा, ये तो बच्चों वाला काम है। ठीक, आज का काम क्या हो सर? काम के लिए अभी टाइम बचा है क्या? हाँ, जितना भी टाइम है, आज का काम क्या होगा सुनोगे। मैं एक सिंपल सा एग्जांपल दूंगा, कोशिश ये रहेगी कि मैं आपसे गलती करवा दूं, और आज का टारगेट मेरा यही है, मैं आपसे गलती करवाऊंगा। दो एग्जांपल लिखूंगा कहीं और कुछ कहीं कहां गलती करवाने वाला हूं सुनो। मैं आपसे गलती करवाने वाला हूं कहां? मैं आपसे सिर्फ रियल कैश फ्लो से नॉमिनल कैश फ्लो में निकालते निकलवाते गलती करवा दूंगा। ये मेरा टारगेट है और चैलेंज है आपके लिए, आप बनाकर बताना। तो अभी क्या पढ़ रहा है, हम कुछ नहीं पढ़ रहे हैं, हम सिर्फ रियल से नॉमिनल निकालने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है जी, ठीक है सर, तो चलो हो जाए चैलेंज। लिख लिया है ना आप लोगों ने? यस।
एग्जाम्पल नंबर वन देखते हैं, सीधा देखते हैं। Example number one, selling price per unit rupees fifty units year. अगर मैंने लिखा सेलिंग प्राइस पर यूनिट, मतलब आप ये समझना कि इसमें इन्फ्लेशन को कंसीडर नहीं किया गया है, ठीक है। अच्छा ठीक है, थैंक यू। तो सेलिंग प्राइस पर यूनिट है पचास ईयर और यूनिट्स। ज़्यादा बड़ा नहीं दूँगा एग्जाम्पल क्योंकि हमारे पास समय भी नहीं है। वन टू थ्री, तीन साल, एक हज़ार यूनिट्स, पंद्रह सौ यूनिट्स, एक हज़ार यूनिट्स और एक हज़ार। पहले साल भी एक हज़ार यूनिट्स, दूसरे साल भी एक हज़ार यूनिट्स, तीसरे साल भी एक हज़ार यूनिट, ठीक है। अगर उस हिसाब से सेल्स बोलोगे तो पचास इंटू एक हज़ार, पचास रुपए एक यूनिट का इंटू एक हज़ार। अगर मैं रियल की बात करूँ तो रियल हर साल कितना कितना आएगा वो आपको पता है। और मैं सेल्स को ही कैश फ्लो मान रहा हूँ क्योंकि बड़ा क्वेश्चन मुझे नहीं करवाना, मुझे कॉन्सेप्ट भी। सर इन्फ्लेशन का रेट बोलिए, ten percent per annum, calculate real cash flow and nominal cash flow, real cash flow and nominal. Total दो ही एग्जांपल करवाऊँगा बस, उसके अलावा नहीं करवाने वाला। दूसरा एग्जांपल भर संभाल लोगे तो मेरा टारगेट खत्म हो जाएगा आज का। रियल कैश फ्लो और नॉमिनल कैश फ्लो।
सेलिंग प्राइस को मैं सेल्स को कैश फ्लो बोल रहा हूं अभी, क्योंकि बड़ा क्वेश्चन करवाने का समय नहीं है, टाइम ज्यादा चला जाएगा। तो सर सबसे पहले हम काम करें real cash flow. First year, second year, third year. Real cash flow कितना आएगा सर? एक हजार इंटू पचास, तो कितना कितना आएगा सर? पचास हजार। सेकेंड ईयर का भी कितना आएगा? पचास हजार। और थर्ड ईयर का भी कितना आएगा? पचास हजार। कोई दिक्कत नहीं सर। दूसरा हमको क्या निकाल, इन्फ्लेशन को ऐड करके नॉमिनल कैश फ्लो ईयर और कैश फ्लो। मुझे अलग-अलग ईयर का अलग-अलग चाहिए, अलग-अलग ईयर का अलग-अलग, मुझे टोटल नहीं चाहिए, हर साल का मुझे अलग-अलग चाहिए। तो मुझे फर्स्ट ईयर का नॉमिनल कैश फ्लो कितना, सेकंड ईयर का कितना, थर्ड ईयर का कितना। फर्स्ट ईयर का आ रहा है फिफ्टी फाइव थाउजेंड, सेकंड ईयर का कितना आ रहा है? सेकंड ईयर का सर सिक्सटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और उसके बाद का कितना आ रहा है सर? Six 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 five five zero, six six five five zero. बिल्कुल सही ईशा, सही है। बनाया कैसे इस क्वेश्चन को सर? क्या बनाना इसमें, बनाने वाली क्या बात है? हमने सीधा लिया पचास हजार है ना, प्लस टेन परसेंट किया तो ये आ गया fifty five thousand, plus ten percent किया तो ये आ गया सिक्सटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और प्लस टेन परसेंट किया तो ये आ गया छियासठ हजार पाँच सौ पचास। इतना सिंपल सा क्वेश्चन था, दिक्कत क्या थी इसमें? हमको नहीं लगता कि हम में से आप, आप बोल रहे हो, आप ये बोल रहे हो सर, हमको नहीं लगता कि हम में से किसी एक ने भी ये गलती किया होगा। बिल्कुल सही। और मैंने कहा कि मैं अभी गलती करवा नहीं रहा हूं, मैं आपको सेकंड एग्जांपल में गलती करवाऊंगा, और ये हमारी क्लास का रहा लास्ट एग्जांपल, तो समझ के करना। लास्ट एग्जांपल करने जा रहा है, इसके बाद क्लास ओवर करेंगे। बुक्स की जरूरत पड़ेगी कल, तो कल बुक्स लेकर तैयार रहना, कल बुक्स की जरूरत पड़ेगी क्योंकि कल हम बड़े सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं इन्फ्लेशन। याद रखना सीए फाइनल स्टार्ट हो चुका है, ये सब सीए फाइनल में।
रियल हो गया, नॉमिनल हो गया, बिल्कुल सही, सभी का आंसर सही है। अब एग्जाम्पल नंबर टू, मैंने कहा था दो ही एग्जाम्पल करूँगा, तैयार रहे। Yes sir, example number two, year और real cash flow, one two three, sixty thousand, seventy thousand और फिफ्टी थाउजेंड। इन्फ्लेशन रेट पाँच परसेंट पर एनम और मुझे नॉमिनल कैश फ्लो चाहिए हर साल का, हर साल का नॉमिनल कैश फ्लो चाहिए। सोच समझ के आंसर देना, जाते जाते गलती मत करना, कम से कम। वेट कर रहा हूं आप लोगों का। मुझे चाहिए इन्फ्लेशन को कंसीडर करके नॉमिनल कैश फ्लो। आराम से जवाब देना। पहले साल का आंसर बता दिया गया और पहले साल का आंसर बताया गया सिक्सटी थ्री थाउजेंड। सेकेंड ईयर का आंसर, पहले साल का आंसर सभी लोगों का सही है सिक्सटी थ्री थाउजेंड। चैलेंज वाली बात है, सेकेंड ईयर का आंसर क्या आएगा? प्रशांत, वैजंती, सेवन सेवन सिक्स, अच्छा अंश का आंसर आया है, तीनों का बताया उन्होंने, ठीक है, ठीक है। सभी लोग, मैं आपको बेकार में ये समझ रहा था, साक्षी मैं आपसे बात करूँगा, तनिष्क का सही है seven seven one seven five, seven seven, seven seven one seven five, बहुत सारे लोगों का। अब देखो कि गलती क्या होती है, अब समझना गलती क्या होती है। साठ हजार में पांच परसेंट ऐड कर दिया, कोई समस्या नहीं है।
अब सेवेंटी थाउजेंड प्लस पाँच परसेंट, तो कुछ बच्चे सेवेंटी थ्री फाइव हंड्रेड बताते हैं। सुनना ध्यान से, मैं क्या बोल रहा हूँ कि गलती क्या हो सकती है। गलती ये हो सकती है कुछ बच्चे सत्तर हजार में पांच परसेंट एक ही बार ऐड करते हैं, जो कि गलत है। कुछ बच्चे ऐसे भी करते हैं क्योंकि पिछला एग्जाम्पल याद है इसी में ऐड कर देते हैं, वो क्या कर देते हैं sixty three thousand plus five percent six six one five zero. कुछ बच्चे सुनो, मैं आपको बता रहा हूं क्या क्या गलती हो सकती है। एक गलती ये हो सकती है कि इसी में पांच परसेंट ऐड कर रहा है, क्यों भाई? क्योंकि सर पिछला एग्जाम्पल हमको याद था, ये गलती हो सकती है। इससे तो हमको मतलब नहीं है, सेकेंड ईयर का कैश फ्लो तो ये है। अब दूसरी गलती क्या हो सकती है कि सत्तर हजार प्लस पांच परसेंट, कुछ बच्चे इसमें सिर्फ एक ही बार पांच परसेंट ऐड करते, वो भी गलत है, वो भी गलत है, क्योंकि पिछले एग्जाम्पल में इसमें भी आपने दो बार ऐड किया था। हाँ सर याद है। इट मीन्स सेकेंड ईयर का आंसर आएगा सत्तर हजार प्लस पांच परसेंट प्लस पांच परसेंट, ये आंसर आएगा seven seven one seven five. और सर लास्ट ईयर का आंसर क्या आएगा? Fifty thousand plus five percent plus five percent plus five percent, last का आएगा five seven eight eight one. Fraction ignore कर दिया। हाँ जी, मैं आप मैं इतना मैं करवाया हूं ना इन्फ्लेशन, मुझे मालूम है जब पेपर चेक करता हूं ना आपको भी यकीन नहीं होता कि यार हमसे ऐसी गलती हो जाती है, हो जाती है गलतियां। इसलिए ध्यान रखना, ये एग्जाम्पल मैंने जानबूझ के कर, ये कल आने वाला है कि हाँ जी आप ही के स्टडी मैट का क्वेश्चन करने, करवाने वाला हूं कल में, और उसमें ये गलती आपसे हो सकती है, बस इन सब चीजों का ध्यान देना। तो क्लास हम ओवर कर रहे हैं। CA FINAL का हमारा स्टार्ट हो चुका है। अगर देखोगे तो इन्फ्लेशन जब आप, वैसे तो स्टडी मैट खोलने का आपके पास टाइम नहीं है जो आईसीएआई ने दिया है, पर खोलोगे तो पहले पेज में ही inflation, real cash flow, nominal cash flow वो। और मेरा काम यही है कि मैं पहला वही चीज पढ़ाऊं जो आपके स्टडी में, उसी सीक्वेंस में चलेंगे हम लोग। हालांकि मेरी बुक में ये जो इन्फ्लेशन के क्वेश्चन है लास्ट में दिए रहेंगे, क्योंकि लास्ट में दिया है, पर मुझ समय मुझे मालूम नहीं था कि, पर स्टडी मैट का मैंने एक एक क्वेश्चन करवा दिया। तो थैंक यू सो मच। कल मिलते हैं सात बजे। कल बुक्स लगेगी, बुक्स अपने साथ में रखना और हम बुक्स से क्वेश्चन करेंगे। और मैं एज्यूम कर रहा हूं कि बुक्स मिल गई होगी आपको, और नहीं भी मिली होगी तो चिंता मत करो यार, एक दो दिन सॉफ्ट कॉपी में चला लो, मिल जाएगी आपको बुक्स। ठीक है, thank you so much, bye bye. कल ये थोड़ा सा देख कर आना, क्या देख कर आओगे कि रियल कैश फ्लो से नॉमिनल कैश फ्लो कैसे निकाला जाता है। बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है वैसे। Thank you so much, bye bye.